जेनिय से पाल बहुत दिनों से एक बहुत बड़े जेल में एक बहुत बड़ा कैदी कैद होता है वो दोनों आपस में कुछ पर्चियां दिखा दिखा कर कुछ दिनों से बात कर रहे थे वो उनमें अपने जेल से भाग जाने के लिए कुछ सीक्रेट कोड लिखते हैं एक दिन गलती से वो परची पुलिस के हाथ लग जाती है लेकिन पुलिस समझ नहीं पाती है कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ तो क्या आप इने देख करके बता सकते हैं कि इस परची पे क्या लिखा हुआ तो ध्यान से देखे जब यह आपको पता चलेगा और बताए वो कैदी क्या कहना चाहता था अपने कोड़ वैज लेगा उन्हें जिल से भाग जाना है तो क्या आप पकड़ पाएते इसको जी हाँ पहली थोड़ी से लोजिकल तो थी तो अगर हाँ तो आप अपना अंसर जल्दी से में नीचे कोमेंट कर दो वीडियो को जल्दी से एक लाइक करके रैट करके सब्सक्राइब बेटन पर भी किलिक कर लो चलिए अगली पहली देखते हैं अभी आपके सामने दो इमोजी बन दिये इन दोनों इमोजी से एक मिठाए का नाम बनता है तो अपना अंसर कोमेंट करो ओके तो चलिए इसका आंसर देखते हैं पहला है गुलाव दूसरा है जामन तो आंसर है गुलाव जामन इसी तरह चलिए अभी आप इसे बताओ ओके तो इस से आपने पकका बता जयाओ पहला हल अ दूसरा है यान की हलवा तो क्या आपको भी हलवा पसंदते है अपना अंसर कोमेंट में जरूर देना वेडियो को भी एक लाइक कर दे हैं अभी आपको सामने फिर से दो इमोजी देख रहे होगी इन दोनों को इमोजी को उक्म लाने से इस लड़के का नाम बनता है तो किया नाम बनता है answer comment करो के टो चलिए इसका answer दीखते है पहला है love यानी कि लू और दूसरा है cast यानी कि इस लड़के का नाम बन जाएगा location तो क्या आप इसका नाम yeah कर पाएते हैं अगर हाँ तो आंसर कॉमेंट किजिए चलिए अगली पहली देखते हैं रंग है मेरा काला उजाले में दिखाए देती हूं अंधेरे में छुप जाती हूं बताओ कौन हूं तो ध्यान से तोच यह और आप अपना अंसर का कॉमेंट कीजिए ओके तो इसका अंसर देखते हैं इसका अंसर है परचाई जो कि आपको सिर्फ उजाले में दिखाए देती है और इसका रंग भी काला होता चलिए अभी अगरी पहली देखते हैं अब यह आपके सामने फिर से दो पिक्चर आईए इन दोनों पिक्चर से किसी फूड का नाम ब कोटन और दूसरा है केंडी तो है यह है कोटन केंडी तो आपने कितने पहले हो का अंसर सही दिया अपना अंसर कॉमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अब वीडियो को एक लिए